Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 10th of May 2021. तो गाइज आज है तारीख 10 मई 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है, तो उस पर क्लिक करो, ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है उरुग्वे को, ये कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे यह है पहला आर्टिकल जिसके अंदर कुछ खास है नहीं और हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बस खाली यहाँ पर ये वन डे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आसाम के नए चीफ मिनिस्टर आ चुके हैं और जो ये चीफ मिनिस्टर हैं ये वहाँ के पंद्रहवें यानी फिफ्टींथ सीएम बन चुके हैं, जिनका नाम है हिमांता बिस्वा शर्मा। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है हिमांता बिस्वा शर्मा नाम है इनका, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है हमारे लिए। नाउ यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे बात करी गई है दिल्ली के अंदर जो लॉकडाउन चल रहा था उसको एक्सटेंड कर दिया गया है 17 मई तक, और साथ ही साथ जो दिल्ली मेट्रो सर्विसेज हैं उनको भी अभी यहाँ पे सस्पेंड कर दिया गया 10 मई से 17 मई तक। ये सब वहाँ के सीएम ने किया है। साथ ही साथ ये भी बताया गया कि देखो अभी जितने भी छोटे मोटे रिस्ट्रिक्शंस थे उन सभी की वजह से जो केसेस हैं ना वो कम आ रहे थे। अब यहाँ पर ज़रूरत यह है कि इस लॉकडाउन को थोड़ा सा एक्सटेंड किया जाए, थोड़ी सी और इसमें आप कह सकते हो कड़ाई पर की जाए। ठीक है, यानी इसमें और ज़्यादा अच्छी तरीके से आप कह सकते हो रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाएं, ताकि जो जितना भी गेन किया है अभी तक, जितने भी केसेस नीचे आए हैं वो सब वापस से ना उठ पाएँ। उसके साथ इन्होंने बताया कि वैक्सीनेशन वगैरह जैसे चल रहा था चल रहा है। अभी आपको मालूम होगा 18 साल से प्लस वालों को सभी लोगों को वैक्सीनेशन लग रहा है, और आप कैसे लगा सकते हो, कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन करवा के लगवा सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ और बताई गई कि आज के टाइम पर दिल्ली के अंदर वैक्सीन को लेकर जो स्टॉक है उसके अंदर कमी देखने को मिलेगी। सबसे बड़ी दिक्कत ये है।
ओके, तो यहाँ पे कुछ अपडेशन दिया था जिसके बारे में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। कुछ इतने खास आर्टिकल है नहीं, तो आप देख पाओगे ना कि जो चल क्या रहा है इंडिया के अंदर, सबसे ज़्यादा कोविड चल रहा है। कोविड से रिलेटेड आप देख पाओगे इधर उधर जहाँ पर भी सारी खबरें आपको कोविड से रिलेटेड देखने को मिलेंगी। तो वही सारी न्यूज़ आ रही हैं। और कुछ हैं आर्टिकल आज के दिन के हैं, चार पांच आर्टिकल हैं जो इंपॉर्टेंट है, एडिटोरियल सेक्शन है इंपॉर्टेंट है, और वर्ल्ड न्यूज़ पे बहुत सारे आर्टिकल हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। नाउ यहाँ पे आप एक आर्टिकल ये देख रहे होंगे, इसमें कुछ खास है नहीं। यहाँ पर भी जो हमारे लेबर मिनिस्टर हैं उन्होंने जो है यूपी के सीएम को बताया कि देखो कोविड को लेकर जो यूपी के अंदर रिस्पॉन्स है वो काफ़ी बुरा है, क्योंकि यहाँ पर जो भी ऑफिसर्स वगैरह हैं वो कोई फ़ोन कॉल्स नहीं उठा रहा, पेशेंट्स को सही से ट्रीट नहीं किया जा रहा, पेशेंट्स को एक एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तो इन सब वजह से ये सिचुएशन और ज़्यादा बुरी हो सकती है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पे एक आर्टिकल आता है ये वाला, जिसके अंदर बताया गया जो कोविड वेव्स हैं वो इनएविटेबल हैं, आप इनको अवॉइड कर ही नहीं पाओगे जब तक आपके पास एक प्रॉपर प्रोटोकॉल नहीं है, जब तक आपके पास एक प्रॉपर मेथड नहीं है, आपके पास प्रॉपर चीज़ें नहीं चल रही हैं, तब तक आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते। और जो ये वेव्स हैं वो लगातार एक से बढ़कर एक वेव्स दिखती रहेंगी जब तक आप अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप नहीं कर पाओगे। उस चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया गया कि आप देख पाओगे फर्स्ट वेव आई, सेकेंड वेव, मतलब सेकंड वेव ने तो बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत कर दी, बहुत लोगों की जान जा रही है इस सेकंड वेव है। और बहुत सारी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं जिनके अंदर बताया गया कोविड की थर्ड वेव आना भी बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो कि संभव हो चुका है। तो अब यहाँ पे बताया क्या जा रहा है कि इन वेव्स को रोका जा सकता है, लेकिन कब रोका जा सकता है? जब आप हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्पेंड करो, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर आप स्पेंड करने के बाद उसको स्ट्रेंथन बनाओ, तो ज़्यादातर से हम लोग इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी यहाँ पर आप देख पाओगे सेकेंड वेव ने बहुत नुकसान किया है, बहुत सारे लोगों का लोगों की जान गई है, बहुत सारे लोगों के घर बर्बाद हुए हैं। और इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे कि अगर थर्ड वेव आता है तो उससे पहले हम लोगों को प्रिपेयर होना चाहिए और उसकी ज़रूरत भी है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक छोटा सा स्टेटमेंट है, वो काफ़ी बेहतरीन स्टेटमेंट स्टेटमेंट है। यहाँ पे आप देख पाओगे शाहिद जमील हैं, ये एक वायरोलॉजिस्ट हैं और साथ ही साथ एडवाइज़र हैं टू द इंडियन साइंटिस्ट. इन्होंने बोला कि देखो जो वेव्स हैं ना, ये second wave, third wave, fourth wave, ये लगातार आप लोगों को दिखती रहेंगी जब तक आप कोई एक्शन नहीं लोगे, क्योंकि एक्शन सही से नहीं लिया जा रहा है, दैट इज़ वाई यहाँ पर ये चीज़ें कंट्रोल नहीं हो पा रही हैं। उसके साथ आज का एक इम्पॉर्टेंट आर्टिकल, और इसमें बताया गया जो चाइना का रेड क्रॉस है उसने भेजा है ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और वेंटिलेटर, मतलब इंडिया को एक मदद आई है चाइना की साइड से।
और साथ ही साथ रिलीज़ किया गया है इनके द्वारा one million dollar rupees, rupees नहीं वन मिलियन डॉलर, ओके, किसके लिए? इंडियन रेड क्रॉस के लिए। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें बताई गई। और जो ये पहला बैच है ऑक्सीजन कंसनट्रेटर और वेंटिलेटर्स का, ये डोनेट किया गया चाइना के द्वारा। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये अभी तक का एक बिगेस्ट डोनेशन है जो कि चाइना ने किया है। साथ ही साथ यहाँ पर इंडिया ने भी परचेज़ किया है, आप कह सकते हो बहुत सारे हम लोगों ने चीज़ें परचेज़ भी करी हैं, इंपोर्ट कर रहे थे हम लोग चाइना से, फ़िलहाल अब यहाँ पर मदद आई है। और इस मदद में अगर हम बात करें तो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर्स जो कि ये हमारा इक्विपमेंट है, मैंने आपको काफ़ी बार पिक्चर दिखा के समझा रखा है। इसका जो पहला बैच है जिसके अंदर 100 ऑक्सीजन कंसनट्रेटर हैं, साथ ही साथ 40 वेंटिलेटर्स हैं, ये सब चीज़ें आई हैं हमारे पास। उसके साथ साथ कुछ यहाँ पे आप देखने को मिलेगा कि इसी बीच में जो हम लोग इंपोर्ट करने लगे थे ना चाइना से, उसके अंदर काफ़ी हद तक बढ़ावा देखने को मिला। साथ ही साथ आप देख पाओगे इंडियन कंपनीज़ ने काफ़ी सारे ऑर्डर रखे, जैसे कि चालीस हज़ार ऑक्सीजन कंसनट्रेटर्स हमने इंपोर्ट करे और भी बहुत सारी चीज़ें, मास्क, वेंटिलेटर्स और भी मेडिसिन्स, बहुत सारी चीज़ें इंपोर्ट करी हैं। तो उसके बारे में बताया कि जो इंपोर्टिंग है इंडिया की चाइना के द्वारा वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। उसके बाद बराबर में जो ये एज यूजुअल आर्टिकल आपको देखने को मिलता है डेली बेसिस पे कि इंडिया के अंदर टोटल कितने केस हैं। तो आज के टाइम पर अगर हम देखें, सॉरी इंडिया के अंदर टोटल नहीं कह रहा, पिछले 24 घंटे के अंदर कितने निकल कर आए हैं, ठीक है। तो पिछले 24 घंटे में अगर हम बात करें तो 3.55 लाख केसेस, न्यू केसेस देखने को मिले हैं, तीन लाख पचपन हज़ार के आसपास, और लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास डेथ भी हुई है। तो इसमें महाराष्ट्र और कर्नाटका दोनों टॉप लिस्ट के ऊपर हैं। उसके साथ यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है जिसके अंदर आपस में आप देख पाओगे इनके ट्विटर उनके ट्विटर की बात करी गई है। तो ये इसमें कुछ खास नहीं था, फिलहाल ये हेडिंग क्या है मैं इसके द्वारा समझा देता हूँ। जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, इन्होंने यहाँ पे बताया कोविड के कुछ आप कह सकते हो मटेरियल्स हैं, कोविड के कुछ रिलीफ मटेरियल्स हैं, मतलब कोविड से रिलेटेड जो आपको आराम दे सकें ऐसी चीज़ें, तो उनके ऊपर अभी यहाँ पर जो कस्टम्स ड्यूटीज़ वगैरह लगाई जाती हैं, कस्टम ड्यूटीज़ उनके ऊपर अभी के लिए नहीं है, तो इनके द्वारा ये बताया गया। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। बाकी आप देख ही पा रहे होंगे सारे जो आर्टिकल है वो कोविड से रिलेटेड, इलेक्शन से रिलेटेड, बीच में अभी इलेक्शन भी हो गए ना, तो उस वजह से जो न्यूज़पेपर की खबरें हैं वो काफ़ी दिनों से बेकार सी चल रही हैं। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आता है एक अच्छा आर्टिकल जिसमें बात करी गई है ग्रीन पैनल ने अलाउ किया है ग्रेट निकोबार प्लान को। अब यहाँ पे देखो हुआ क्या था, नीति आयोग ने अपना विजन सेट किया कि जो निकोबार है, आपको मालूम होगा अंडमान निकोबार, तो निकोबार वाले एरिया में डेवलपमेंट किया जाएगा काफ़ी हद तक। क्या क्या डेवलप करने की बात करी गई थी मैं आपको बताऊंगा। तो उसके प्रति क्या हुआ था, जो एनवायरनमेंट अप्रेजल कमेटी है इसने तो पहले अपनी चिंता दिखाई, ठीक है। पहले यहाँ पर बोला था कि आ, आप कह सकते हो कि बहुत सारे स्टेप्स, मतलब बहुत सारे आपके इश्यूज़ जो हैं उठाए गए। फिर उसके बाद जो है आ, क्या हुआ, अब यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से रिकमेंड कर दिया है ग्रांट ऑफ टर्म्स, मतलब ग्रांट दे दिया है। लेकिन ग्रांट किस चीज़ के लिए दिया है, जो एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट है उसको कि आप जाकर पहले स्टडीज़ करो क्या क्या यहाँ पर नुकसान होगा, देन उसके बाद यहाँ पर चीज़ें डेवलप करी जाएंगी। आप देख पा रहे होंगे जो एनवायरनमेंट अप्रेजल कमेटी है, इंफ्रास्ट्रक्चर वन किस चीज़ का, M O E F C C मतलब ministry of environment forest and climate change. तो इन्होंने पहले तो अपना सीरियस कंसर्न दिखाया, जो भी ये नीति आयोग का एम्बिशन था। नीति आयोग का एम्बिशन ये है कि जो निकोबार है, ग्रेट निकोबार, वहाँ पर एक काफ़ी भारी मात्रा में प्रोजेक्ट लगाए जाएं, काफ़ी बड़ा डेवलपमेंट किया जाए, एयरपोर्ट वगैरह बनाया जाए। नाउ इसमें यहाँ पर कंसर्न ये उठाया गया था कि देखो जो ये विजन है, इसके बाद जो ग्रेट निकोबार है इसमें ट्राइबल जो पॉपुलेशन रहती है उसको परेशानी होगी, इकोलॉजिकल कंसर्न्स बहुत सारे देखने को मिलेंगे, बहुत सारे जानवर हैं जिनको नुकसान पहुंचेगा। तो ये मुद्दे उठाए गए थे, लेकिन अब यहाँ पर फाइनली इस चीज़ की ग्रांट दे दी गई है। अब यहाँ पर ग्रांट किस चीज़ को दी गई है, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को, जिसको हम लोग ई आई ए बोलते हैं। और इनसे बोला गया कि आपको स्टडीज़ करनी है उस एरिया में, लगभग तीन महीने लगाओ, स्टडी करो अच्छे से किस किस चीज़ के ऊपर क्या क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, ठीक है, उसके हिसाब से जो है ये डेवलपमेंट आगे बढ़ेगा। और उसके बाद यहाँ पर ये डेवलपमेंट के बारे में बातचीत करी गई, ये किसने प्रिपेयर किया है, ये प्रिपेयर करा जा रहा है नीति आयोग के द्वारा। और यहाँ पर और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पर क्या-क्या डेवलप करने की बात करी गई थी, एक इंटरनेशनल कंटेनर शिपमेंट टर्मिनल, साथ ही साथ एक ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट, उसके बाद एक power plant and a township. तो ये सब चीज़ें डेवलप करने की बात करी गई थी कि इस एरिया में, इस पर्टिकुलर एरिया में ये सारा प्रोजेक्ट लगाया जाएगा। और जो कॉस्ट है, पैसा लगने की बात करी गई थी 75,000 करोड़ रुपीस, पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए लगाने की बात करी गई। नाउ कंसर्न ये था कि देखो इससे जो वहाँ की ट्राइबल पॉपुलेशन है उसको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। दूसरा बहुत बड़ा कंसर्न ये था कि जो जाइंट लेदर बैक टर्टल आपको देखने को मिलेंगे, ये जैसे कि यहाँ पर ये टर्टल का पिक्चर है, तो इस टर्टल को भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगी, इनके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। साथ ही साथ कमेटी ने ये भी देखा, देखो कमेटी ने पहले क्यों रोक दिया था ये चीज़ें, कमेटी ने इस चीज़ के ऊपर इश्यूज़ ये उठाए थे कि इसमें ना ये चीज़ मेंशन नहीं थी कि ट्रीज़ को नहीं काटेंगे, क्योंकि हो सकता है देखो प्रोजेक्ट लग रहा है तो पेड़ वगैरह को तो कट डाउन किया जाएगा और आपको उस एरिया में काफ़ी भारी मात्रा में ट्रॉपिकल फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। तो ये सारे कंसर्न थे, इस प्रोजेक्ट से क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है उसके बारे में बताया गया था। नाउ अब एक्शन पॉइंट्स क्या-क्या हैं कि आप लोग क्या-क्या एक्शंस ले सकते हो। सबसे पहले तो आपको एनवायरनमेंट के ऊपर पूरी तरह से फोकस कर, करना पड़ेगा। ऐसे प्रोजेक्ट लगाओ कि नुकसान भी ना हो और आपका काम भी हो जाए, तो या फिर शिफ्ट कर सकते हो चीज़ों को, जैसे कि आप देख पाओगे फोकस करना पड़ेगा एनवायरमेंटल और इकोलॉजिकल इम्पैक्ट के ऊपर कि क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है पर्यावरण के ऊपर। साथ ही साथ जो टर्टल्स है उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, उनके ऊपर काफ़ी भारी भरकम इम्पैक्ट पड़ने की यहाँ पे आप कह सकते हो पॉसिबिलिटी है।
और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्लान है, लेबर कैंप्स हैं और उनकी जो रिक्वायरमेंट है, कौन यहाँ पे वर्क करने वाला है, ठीक है, कौन सी चीज़ें यहाँ पे हैंडल करी जाएंगी, कौन सी कंपनी यहाँ पे प्रोजेक्ट लगाने वाली है, बहुत सारी चीज़ें हैं, ये आपको सब चीज़ें देखनी पड़ेंगी। साथ ही साथ कमेटी ने यहाँ पर बोला है कि जो भी यहाँ पर कॉरपोरेट ये प्रोजेक्ट लगाएगा, ये आप कह सकते हो इम्प्लीमेंट करने वाला है, लागू करने वाला है, उसके बारे में यहाँ पे पूरी डिटेल्स होनी चाहिए, उसके पास एनवायरनमेंट पॉलिसी है या नहीं है, ये सब चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये कंप्लीट आर्टिकल थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। अभी यहाँ पर ये जो हाल ही में डिसाइड किया गया था नीति आयोग के द्वारा कि यहाँ ग्रेट निकोबार के अंदर क्या होगा, एक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लगाया जाएगा। इसके बारे में हमने डिस्कशन भी किया था, याद होगा आपको, फ्रंट पेज पर आर्टिकल आया था, मुझे याद है, सबसे ऊपर की साइड, तो हमने उसको डिस्कस भी किया था। नाउ अब यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि पहले तो उसमें कंसर्न दिखाए जा रहे थे, नाउ अब यहाँ पर टर्म्स ऑफ ग्रांट दिया गया है, एक तरीके से ग्रांट ऑफ टर्म्स दिया गया है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आप देख पाओगे पेज नंबर टेन है और पेज नंबर टेन पर देखो सर्वाइवर्स के बारे में बताया गया है कि जो कोविड से लड़ चुका है और भी बहुत सारे दूसरी दूसरी चीज़ों से लड़ चुका है, तो उसके सर्वाइवर्स के बारे में बताया गया है। तो कोई है घर में तो आपको अगर टाइम मिलता है तो ऑब्वियसली पढ़ ऑब्वियसली बात है पढ़ना और उसके बारे में बताना, क्योंकि जो पॉजिटिविटी है ये काफ़ी हद तक चीज़ें बदल सकती है। और मैं खुद अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरा खुद पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं पंद्रह दिन तक बीमार पड़ा रहा, लेकिन मैं घर में रहा था। फिर उसके बाद ही जब यहाँ पे वीडियोस वगैरह हमारे काफ़ी हद तक लेट हो रहे थे तो काफ़ी कुछ हुआ उस बीच में, कोविड पॉजिटिव हुआ। फिर उसके बाद हम लोग आ, मैंने यहाँ पर घर पे घर पे ही ट्रीट किया पूरी तरह से उसको, ठीक है। सब यहाँ पर मतलब परिवार वाले सब साथ थे और उन्होंने पॉजिटिविटी बहुत दिखाई है, ठीक है। मैं फ़ोन पे बात करता था सबसे बहुत ज़्यादा उन्होंने पॉजिटिविटी, मतलब इतना पॉजिटिव की, इतनी पॉजिटिविटी फैलाई कि मैं यार ठीक हो गया पंद्रह दिन के अंदर ही, ठीक है। और कम दिन के अंदर ही मैं थोड़ा मतलब बेटर फील करने लगा। साथ ही साथ आप लोगों को भी यही काम करना है, अगर कोई है ऐसी सिचुएशन में तो हमेशा उसको पॉजिटिव रखो यार। देखो बहुत सारी मैं आपको स्टोरीज़ बता सकता हूँ इसके बारे में, जैसे जिस हिसाब से बुक्स पढ़ी है मैंने, बहुत सारी स्टोरीज़ बता सकता हूँ जो कि पॉजिटिविटी की वजह से बहुत बड़े बड़े चेंज हुए हैं। तो आपको भी जहाँ भी मौका मिले तो ये काम ज़रूर करना, क्योंकि आज के टाइम पर लोग जो है ना कोरोना से कम डर के मारे ज़्यादा उनकी डेथ हो रही है, ऐसी सिचुएशन देखने को मिल जाती है। लोग डर बहुत जाते हैं, अगर आप डराते हो तो। अगर पॉजिटिव रखोगे तो ऑब्वियस सी बात है ज़रूर आप चीज़ों से लड़ पाओगे। नाउ आते हैं पेज नंबर थर्टीन के ऊपर, दैट इज़ वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी के अंदर क्या चल रहा है। यहाँ पे सबसे पहले देखो यार वही आर्टिकल बार बार आ रहा है नशीद अटैक के बारे में। आपको मालूम होगा जो मालदीव्स के फॉर्मर प्रेसिडेंट थे उनके ऊपर हुआ था एक अटैक, तो उसी के बारे में यहाँ पर वापस से बताया गया है कि जो की सस्पेक्ट था जिसने ये अटैक किया था उसको यहाँ पर अभी के लिए अरेस्ट कर लिया गया है और वो कस्टडी में है। जिसने भी ये ब्लास्ट वगैरह किया था, एक ब्लास्टिंग हुई थी वहाँ पर उनको इंजरी हो पाई थी, ठीक है। नाउ आते हैं आज के टॉप आर्टिकल की तरफ। देखो जो चाइना का रॉकेट था, जो कि चाइना ने अपना लॉ सॉरी, जो लॉन्ग मार्च रॉकेट था जिसको चाइना ने लॉन्च किया था, नाउ अब क्या हो रहा है, वो जो रॉकेट फेल हुआ और वो वापस से गिरने लगा पृथ्वी की तरफ। अब वो जब गिरने लगा तो आपको मालूम होगा बहुत सारी न्यूज़ आ रही थी, तो ये हुआ था अभी दो तीन दिन पहले गिरना चालू हुआ। उसके साथ साथ यहाँ पे ये बताया गया चाइना के ऊपर बहुत सारे कंसर्न दिखाए गए। चाइना कह रहा था नहीं गिरेगा पॉपुलेशन के ऊपर, तो अभी हुआ तो ऐसा ही मालदीव्स के पास जाकर गिरा है ये, ठीक है, मालदीव्स के पास ओशन में गिरा है, लेकिन हो सकता था किसी जगह पर गिर जाता जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलता। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आप देख पाओगे जो ये चाइना का रॉकेट था, लॉन्ग मार्च रॉकेट, ये वापस से गिर चुका है। कहाँ पर? मालदीव्स में, इंडियन ओशन में, ये संडे में गिर चुका है। ओके, नाउ जो आप कह सकते हो आधे टुकड़ों में तो टूट चुका है। पहली बात जो इसका मलबा है ना, डेब्रिस जिसको बोला जाता है, वो गिरा है। उसके साथ साथ यहाँ पर बताया कि जो ये री एंट्री हुई है रॉकेट की, ऐसी री एंट्री ये अभी तक की हमारे वर्ल्ड की चौथी सबसे बड़ी अनकंट्रोल्ड री एंट्री है जिसको कंट्रोल नहीं किया जा सका और वो फेल हो गया और वो आप कह सकते हो इतनी तेज़ी से गिरा है और ये सबसे बड़ी सबसे बड़ी चौथी लार्जेस्ट री एंट्री है, ऐसा यहाँ पे एस्ट्रोफिजिस्ट ने भी बताया। अब इन चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि ये जो लैंड पर भी गिर सकता था, ठीक है, फ़िलहाल अच्छी बात है यहाँ पर किसी जगह पर नहीं गिरा, क्योंकि एक बार आपको मालूम होगा ऐसे ही गिरा था कहीं पर, ठीक है, जिसकी वजह से ह्यूज पॉपुलेशन को नुकसान हुआ था। नाउ यहाँ पे जो नासा है, National Aeronautics and Space Administration, इन्होंने यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल बोला इस चाइना को। चाइना ने लेकिन यहाँ पर इस चीज़ों को रिजेक्ट किया। चाइना ने बोला कि देखो ये नहीं गिरता, इस चीज़ के ऊपर किसी भी पॉपुलेशन के ऊपर नहीं गिरता, क्योंकि इसको मॉनिटर किया जा रहा था, एक तरीके से देखा जा रहा था, इसके ऊपर नज़र रखी जा रही थी। साथ ही साथ यहाँ पर इनके द्वारा ये भी बोला कि ये चाइना पहले से ही कह रहा था कि इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर ही ये गिर सकता है और अभी तो फ़िलहाल वैसा ही हुआ है। फ़िलहाल नासा यहाँ पर ये बोल रहा है कि ये बहुत बड़ा कंसर्न था और नासा ने इस अभी के लिए चाइना को सलाम भी किया है इस चीज़ को देखते हुए। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख पाओगे जो चाइना है, चाइना मैंड स्पेस एजेंसी, जो वहाँ की स्पेस एजेंसी है, उन्होंने बोला कि जो ये संडे में रॉकेट गिरा है ये तो आधा तो पहले से ही जल के ख़त्म हो चुका था और जो भी बचा कुचा इसका जो डेब्रिस था वो गिरता हुआ नज़र आया है मालदीव्स में in the Indian Ocean. Okay, उसके बाद चाइनीज़ एक्सपर्ट्स ने रिजेक्ट किया इस क्रिटिसिज्म को। देखो बहुत सारे क्रिटिसिज्म हो रहे थे कि आ, यार कि ये जो चाइना के द्वारा इस तरीके का स्टेप उठाया गया। नाउ जो इन सबको रिजेक्ट करते हुए यहाँ पे बोला कि देखो ये अनकंट्रोल्ड एंट्री नहीं थी, इसके ऊपर जो है एक तरीके से इसको ट्रैक किया जा रहा था। हाउएवर लेकिन ये गिर चुका है तो उसके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते फ़िलहाल तो अभी के लिए। नाउ यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये जो रॉकेट है ये रॉकेट गया किस पर्पज़ से था, क्योंकि चाइना का एक गोल है इंटरनेशनल, एक तरीके से चाइना का अपना खुद का स्पेस स्टेशन बनाना, सॉरी इंटरनेशनल बोल रहा था, चाइना का खुद का अपना स्पेस स्टेशन बनाना। तो ये कंस्ट्रक्शन इसके ऊपर चल ही रहा है, तो उसको लेकर एक की कंपोनेंट लेकर जा रहा था ये रॉकेट, जिसका नाम था तियाने। तो ये तियाने क्या करता है, ये एक मैनेजमेंट की तरह, कंट्रोल हब की तरह काम करता है इस स्पेस स्टेशन का, जो कि मेन चीज़ थी। नाउ फ़िलहाल यहाँ पर आप देख पाओगे ये रॉकेट वापस से रिटर्न हो चुका है, अनकंट्रोल्ड रिटर्न हो चुका है। और इसी के साथ कुछ अलग से जानकारी दे दूँ तो आपको मालूम होगा, एक तो हमारे पास इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ऑलरेडी है ही, साथ ही साथ अब यहाँ पर चाइना अपना डेवलप कर रहा है, जो बोला जा रहा है कुछ दिन कुछ टाइम में हम लोग डेवलप कर लेंगे। साथ ही साथ रशिया ने भी अनाउंस किया है कि वो लोग भी अपना खुद का एक स्पेस स्टेशन लॉन्च करेंगे। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो सैटरडे में हुआ था एक अफ़गानिस्तान के गर्ल्स स्कूल में अटैक, एक बॉम्ब अटैक, और उस बॉम्ब अटैक में बहुत सारे लोगों की जान गई। इनफैक्ट बहुत सारे बच्चों की जान गई, 11 से 15 साल की लड़कियां थीं जिनकी सबसे ज़्यादा जान गई। ठीक है, तो उसके बारे में बताया गया है कि जो मोस्ट ऑफ द विक्टिम्स थी वो स्कूल की गर्ल्स थी। और ये जो बॉम्ब अटैक हुआ है ये कहाँ पर देखने को मिला है, ये अफ़गानिस्तान की जो कैपिटल है काबुल, वहाँ पर एक जगह है दश्त ए बर्ची, वहीं पर ये देखने को मिला है। और जो लार्ज कम्युनिटी टारगेट करी गई है वो है शिया, जो कि हज़ारा माइनॉरिटी से बिलोंग करती है, तो इनको टारगेट किया गया एक तरीके से, और इनको पहले भी टारगेट किया गया था इस्लामिक स्टेट के द्वारा। तो यहाँ पर यही बोला जा रहा है, अभी फ़िलहाल अभी हमें पता नहीं चल रहा है किसके द्वारा ये काम किया गया है। बहुत सारे आउटलेट्स, न्यूज़पेपर्स जो इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स हैं वो ये बताते हैं कि जो अफ़गानिस्तान के प्रेसिडेंट हैं अशरफ गनी, उन्होंने बोला है ये तालिबान का काम हो सकता है, लेकिन दूसरी तरफ तालिबान इस चीज़ को डिनाई करता है कि नहीं ये उसका काम नहीं है। चलो दो, जैसा कि आज मंडे है तो मंडे में हमारा बिजनेस पेज आता नहीं है। नाउ चलते हैं अपने इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स की तरफ, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर, दैट इज़ एडिटोरियल सेक्शन. पहला आर्टिकल आप देख पाओगे यहाँ पर पूरा इलेक्शन से रिलेटेड है, डोंट नीड टू रीड, यहाँ पे आपको नहीं पढ़ना इसको, कोई बात नहीं, छोड़ दो। उसके बाद अगेन कोविड के बारे में बताया गया है, लॉकडाउन गेंस, मतलब कि जो स्टेट है अगर शटडाउन करेंगे, देखो शटडाउन जो है एक अनअवॉइडेबल चीज़ है, इसको हम अवॉइड नहीं कर सकते, लेकिन साथ ही साथ जैसे आप लॉकडाउन लगाते हो तो उसके बाद आपको हेल्थ सिस्टम के ऊपर भी ध्यान देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है लॉकडाउन लगा के छोड़ दिया, कुछ इंप्रूवमेंट हुआ नहीं, उसके बाद वापस से खुला तो सिचुएशन वैसी की वैसी है, केसेस बढ़ते जा रहे हैं, तो ऐसा कुछ ना हो, हेल्थ सिस्टम के ऊपर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा और उसको ग्रो करना पड़ेगा। ये काम हम लोगों को पहले ही करना चाहिए था, लेकिन अभी तक हमने, देखो इंडिया के अंदर एक बात ये भी रही है कि हम लोगों ने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पैसा खर्च ही नहीं किया है, हमारे जीडीपी का बहुत कम अमाउंट ऑफ मनी खर्च किया है। और अगर हम बात करें दूसरी कंट्रीज़ की तो वो लोग अपने जीडीपी का बहुत ज़्यादा हिस्सा अपने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर खर्च करते थे, लेकिन यहाँ पर हम लोगों ने ये काम नहीं किया, उसकी वजह से हम लोग को आज ये सब देखना पड़ रहा है।
नाउ अब जो है आने वाले टाइम से होगा क्या, जीडीपी का थोड़ा सा ज़्यादा हिस्सा बढ़ा दिया जाएगा हमारे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, तो खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है, देखो पैसा चाहिए, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना है, हम लोगों को वेंटिलेटर्स चाहिए, हॉस्पिटल्स चाहिए, तो फिर इसके लिए तो अमाउंट लगेगा ही ना, तो उस चीज़ के ऊपर यहाँ पर बात करी गई है। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो यहाँ पर सबसे पहले इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। बात करी गई है ट्रिप्स वेवर के बारे में। तो काफ़ी बार हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पिछले दो तीन दिन से। यूएस ने करा क्या है, जो वैक्सीन है उसके ऊपर जो आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, आप कह सकते हो इसको वेव ऑफ किया एक तरीके से। इसका जो पेटेंट राइट है ना उसको पे उस पर रिलैक्सेशन दिया गया है कि दूसरी कंट्री जो है इस वैक्सीन को प्रोड्यूस कर सकती है, इस वैक्सीन का प्रोडक्शन कर सकती है। ये सब क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ अच्छे से, don't worry. अभी आपको मैं मेन पॉइंट्स निकाल के समझाऊंगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा किस तरीके से आपको आंसर राइटिंग करनी है। सबसे पहले जो ये आर्टिकल है ये आपका गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है जीएस पेपर टू में, और साथ ही साथ जीएस पेपर थ्री में भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स एक टॉपिक है, इश्यूज रिलेटेड टू डेवलपमेंट एक टॉपिक है, तो यहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। न्यूज़ के अंदर क्यों है? क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स ने अनाउंस किया है कि ये लोग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो प्रोटेक्शन है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का, जो भी इनके पास पेटेंट्स हैं कोविड वैक्सीन के, उस पेटेंट्स के ऊपर रिलैक्सेशन दिया जाएगा, छूट दी जाएगी ताकि दूसरी कंट्री जो है वो इस वैक्सीन का प्रोडक्शन कर सकें। देखो क्या होता है कि मान लो कोई बंदा है, उसने कोई नई चीज़ बना ली है, ठीक है, वो चीज़ कोई बना नहीं सकता, तो उसके ऊपर वो क्या करता है, वो पेटेंट राइट ले लेता है कि हाँ अब इसकी अगर कॉपी भी होगी ना तो वो मैं ही कर सकता हूँ, दूसरा इसका कोई कॉपी नहीं कर सकता। एक तरीके से मोनोपोली जनरेट हो जाती है, मतलब कि सिंगल सेलर, अकेला बंदा जो है यही बेचने वाला है ये सामान, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि देखो कमर्शियल इंटरेस्ट भी होता है, ऑब्वियस सी बात है, अकेला ये बंदा बेचने वाला है तो पैसा तो इसके पास आएगा ही, कमर्शियल इंटरेस्ट भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। उसको वो पेटेंट ले लेता है कि उस दूसरा उसको कॉपी ना कर सके। तो ये कोविड वैक्सीन के इनके पास इनके पास ऑलरेडी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ थी। नाउ अब क्या है, इन आईपीज़ के ऊपर जो पेटेंट्स थे वो उन सब के ऊपर रिलैक्सेशन दिया गया ताकि जो दूसरी कंट्रीज़ हैं वो इन वैक्सीन का प्रोडक्शन कर सकें, क्योंकि आज के टाइम पर सिचुएशन काफ़ी बुरी देखने को मिल रही है। नाउ ये जो डिसीजन है आपको देखने को मिलेगा क्योंकि इंडिया और साउथ अफ्रीका चाहते हैं कि यहाँ पर इस पेटेंट्स के ऊपर रिलैक्सेशन हो और साथ ही साथ ये कंट्रीज़ जो हैं इस वैक्सीन का प्रोडक्शन कर सकें ताकि इक्वली जो है इस वैक्सीन का डिस्ट्रीब्यूशन हो पाए, क्योंकि आज के टाइम पर बहुत सारी पुअरर कंट्रीज़ हैं, गरीब कंट्रीज़ हैं जहां पर वैक्सीनेशन सही से नहीं पहुंच पा रही है। नाउ अगर हम बात करें तो 1995 का एक एग्रीमेंट है, ट्रिप्स एग्रीमेंट, जिसकी फुल फॉर्म है trade related aspects of intellectual property rights. तो यहाँ पर आपको याद रखना है ये एक्ट लाया गया था ताकि कोई भी क्रिएटर है जिसने कोई चीज़ बनाई है, वो जिसने भी बनाया है, नया इन्वेंशन किया है, उसके ऊपर वो पेटेंट ले सके, उसको वो प्रोटेक्ट कर सके। तो इंडिया साउथ अफ्रीका ने भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि ये कोशिश करिए, इंडिया साउथ अफ्रीका को ज़रूरत भी थी तो इन ये, और ये साथ ही साथ यहाँ पर ये बोला गया है कि देखो ये कहीं ना कहीं चाहते थे कि ऐसा हो और जो है कोविड का ट्रीटमेंट किया जाए सही से, तो ये सब हम लोगों को देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख पाओगे जो वेवर है वो ग्रांट किया गया है अभी के लिए जो डब्ल्यू टी ओ के मेंबर्स हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर्स हैं, वो आप कह सकते हो कि आ, सब जो है इसके अंडर में आते हैं और इन्हीं के बीच में एग्रीमेंट है, डब्ल्यू टी ओ का ये एग्रीमेंट है, ट्रिप्स एग्रीमेंट, ठीक है। तो इसी में आप कह सकते हो बहुत सारी कंट्रीज़ है जिन्होंने ये साइन कर रखा है, बहुत सारी कंट्रीज़ हैं मतलब कि जो कि ये ये करती हैं कि अगर उन्हें कोई चीज़ बनाई है तो उसके ऊपर वो पेटेंट ले लेती हैं, ठीक है। तो साथ ही साथ यहाँ पे अगर हम लोग आगे बात करें तो इस चीज़ की काफ़ी ज़रूरत भी, यानी कोविड वैक्सीन के ऊपर जो आप कह सकते हो कि वेव पेटेंट्स है उसको अभी के लिए जो पेटेंट्स है मतलब कि जो वैक्सीन है उसके ऊपर जो पेटेंट्स लगा रखे हैं उनके ऊपर रिलैक्सेशन की काफ़ी ज़रूरत है कि उनके ऊपर छूट दी जाए। क्यों? क्योंकि बहुत सारी ड्रग कंपनीज ऐसी हैं जो कि मोनोपोली जनरेट कर लेती हैं, जैसे मैंने बताया सिंगल सेलर मतलब एक ही कंपनी है जो कि ये सामान बेचती है, तो ये चीज़ भी थोड़ी गलत हो जाती है। तो यहाँ पर ऐसा होना चाहिए कि इसके ऊपर रिलैक्सेशन मिले। साथ ही साथ अकेला बना रहा है बंदा, अकेले की डिमांड भी बहुत है तो वैक्सीन की कॉस्ट भी बढ़ जाएगी। ना होगा क्या, जब पेटेंट पर रिलैक्सेशन मिलेगा दूसरी कंट्री भी इसका प्रोडक्शन करेंगी तो जो वैक्सीन है वो हो जाएंगी चीपर, यानी सस्ती हो जाएंगी। तो उसके बारे में बताया गया और आपको ढेर सारे वर्जन्स भी देखने को मिलेंगे और जो वैक्सीन की शॉर्टेज है वो भी कहीं ना कहीं वो पूरी होती हुई नज़र आएगी, मतलब वैक्सीन की शॉर्टेज ख़त्म होगी। साथ ही साथ बहुत सारी कंट्रीज़ है जिनके पास आप कह सकते हो गैप होता है, बहुत सारी पुअर कंट्रीज़ है, रिचर सेक्शन है। Now poor countries के पास ये वैक्सीन नहीं आ पा रही हैं, तो इससे क्या होगा, पुअर कंट्रीज़ के पास भी ये वैक्सीन्स पहुंच पाएंगी। ओके, और जो है यहाँ पे यही सारी चीज़ें बार बार बताई गई हैं। नाउ अगर हम लोग बात करें इंडिया के लिए क्या सिग्निफिकेंस है, इंडिया को भी हेल्प मिलेगी, इंडिया जो है प्रोडक्शन बढ़ा सकेगा, ठीक है, इन वैक्सीन के डोजेज़ का, और हम लोग प्रोडक्शन बढ़ाने के बाद वैक्सीन को अफोर्डेबल बना सकेंगे सभी लोगों के लिए। और आज के टाइम पर इंडिया के अंदर ये भी बोला जा रहा है कि हम लोग आने वाले टाइम पे थर्ड वेव देख सकते हैं, तो उससे बचने के लिए भी हम लोगों को ये चीज़ें चाहिए ही चाहिए। वे फॉरवर्ड क्या है, देखो जो आ, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन है, इस पर छूट देना भी ये काफ़ी नहीं है। इसके बाद यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं उनको आपस में मिलकर कोऑपरेट कर कर काम करना पड़ेगा, तभी ये चीज़ें अचीव हो पाएंगी। नाउ यहाँ पर एडिटोरियल में ऑथर क्या बोल रहे हैं कि देखो जो ये ट्रिप्स के ऊपर छूट दी है, रिलैक्सेशन दिया है, ये काफ़ी बढ़िया है, यूज़फुल है, बट ये कोई मैजिक पिल नहीं है, क्योंकि जब तक कोई कंट्री है जिसके पास लैक ऑफ नॉलेज है, जिसको पता ही नहीं कैसे कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन की मैन्युफैक्चरिंग होगी, उसके लिए क्या फ़ायदा। यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं कि जब कंट्री के पास चीज़ें उपलब्ध ही नहीं है तो वो कैसे कर पाएगी। जो ट्रिप्स वेवर है ये आज के टाइम पर यूज़फुल है, लेकिन मैजिकल पिल नहीं है, क्योंकि देखो ये वर्क बढ़िया से करेगा लेकिन उन कंट्रीज़ के लिए जिनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन वो कंट्रीज़ भी हैं जिनके पास ना ही टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र है, प्रोडक्शन कॉन्स्टेंट्स नहीं है, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। प्रोडक्शन के ऊपर बहुत सारे कॉन्स्टेंट्स देखने को मिल जाते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। इनएडिक्वेसी सप्लाई चेन देखने को मिल जाता है, उनके पास जो वैक्सीन को बनाने के लिए रॉ मटेरियल चाहिए वो नहीं है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं। तो जब कंट्री के पास ये सारी चीज़ें अवेलेबल ही नहीं है तो क्या फ़ायदा इस ट्रिप्स एग्रीमेंट का या फिर ट्रिप्स वेवर का। तो ये बताया गया है ऑथर के द्वारा। I hope आप लोगों को ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे एक आर्टिकल है बराबर में जिसमें बताया गया आउटरीच एंड ओवररीच के बारे में क्या है मतलब। देखो जो सुप्रीम कोर्ट है, अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट काफ़ी नाराज़ हुआ सरकार के ऊपर, क्योंकि सरकार ने ऑक्सीजन सप्लाई को लेकर सही से स्टेप नहीं उठाए। नाउ यहाँ पे क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने लगभग 12 मेंबर का एक टास्क फोर्स बना लिया है जिसका नाम है नेशनल टास्क फोर्स, जो कि काम करेगा, ऑक्सीजन को सप्लाई करेगा to the states and union territories, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंश्योर करेगा कि प्रॉपरली ऑक्सीजन की सप्लाई हो रही है या नहीं हो रही है, क्योंकि आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा डेथ भी ऑक्सीजन क्राइसिस की वजह से देखने को मिल जाती है हम लोगों को। ओके, साथ ही साथ ये लोग यहाँ पर चेक करेंगे कि जो एसेंशियल ड्रग्स हैं वो अवेलेबल हैं या नहीं है, ठीक है, सारे मेजर्स लिए जा रहे हैं नहीं लिए जा रहे, ताकि जो पेंडेमिक है उससे जल्द से जल्द लड़ा जा सके। नाउ जो ये नेशनल टास्क फोर्स है ये एक जुडिशियल एम्पावर्ड ग्रुप है, यानी कि जज का यहाँ पे पावर आप देख पाओगे, ठीक है। एक तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हो कि जज के पास क्या पावर है। जज जो है, जो सुप्रीम कोर्ट है वो यहाँ पे सेंटर को ऑर्डर दे सकता है, यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख सक, देख सकोगे आप। तो सेकंड वेव देखने को मिल रही है, सेकंड वेव से लड़ने के लिए यहाँ पर ये सब चीज़ें लाई गई कि अच्छे से हम लोग ऑक्सीजन को अवेलेबल करवा सकें, उसको एलोकेट कर सकें। नाउ इसी चीज़ के ऊपर बहुत सारे हाई कोर्ट्स हैं जिन्होंने मुद्दा उठाया। हाई कोर्ट ने पिछली बार बोला सेंटर से कि आप लोग क्या करो, ऑक्सीजन की सप्लाई करो, सप्लाई करो, ऐसे करके बहुत सारी मुद्दे उठाए गए, लेकिन प्रॉपरली ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो रही है। Now finally supreme court ने 12 मेंबर का एक नेशनल टास्क फोर्स बना दिया है। ओके, नाउ आते हैं आज के लास्ट एडिटोरियल की तरफ। तो मंडे है, अगेन यहाँ पे आप देख पाओगे इलेक्शन से रिलेटेड, छोड़ो इसे। नेक्स्ट यहाँ पे एक आर्टिकल देख पाओगे, ये है रीडर्स एडिटर, ये नहीं पढ़ते हैं हम लोग, ये काम का नहीं होता। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है back in the shortage economy. बोला गया है इंडिया में पहले भी ऐसी बहुत सारी सिचुएशन देखने को मिलती थी जैसे आज के टाइम पर कोरोना देखने को मिला है। एक बार तो ऐसी सिचुएशन आई थी कि सब कुछ सूखा पड़ गया था, खाने को नहीं था, फिर वहाँ से इंडिया रिकवर कर गया। तो ये क्या चीज़ है, यहाँ से भी हम लोग डेफिनेटली रिकवर करेंगे, बट एक अच्छे लीडरशिप की ज़रूरत है, साथ ही साथ हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर खर्चे की ज़रूरत है। यहाँ पे आप देख पाओगे सभी कुछ ट्रीट किया जा सकता है कोविड नाइन्टीन पेशेंट में। यार बताओ इम्पॉसिबल क्या है, इम्पॉसिबल तो कुछ भी नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर हॉस्पिटल बेड्स, ड्रग्स, वेंटिलेटर, ये सब चीज़ें जो है आप कह सकते हो कि इसके ऊपर काम कर सकते हैं, इसको परचेज़ कर सकते हैं, इसकी आप कह सकते हो इसके ऊपर पैसा ज़्यादा लगा सकते हैं। तो आज के टाइम पर इंडिया के पास काफ़ी सारी मदद आ रही है, यूएस हो, यूके हो, यूरोपियन यूनियन हो, चाइना हो, सभी तरफ से मदद आ रही है। नाउ एक बार जो है इंडिया के अंदर नाइनटीन सिक्सटीज़ की बात है, एक बहुत क्रिटिकल सिचुएशन क्रिएट हुई। वो क्या था, सब कुछ सूखा पड़ गया था वहाँ पे और खाने का कुछ नहीं था। जो फूड है, फूड की शॉर्टेज हो गई थी, बहुत सारे लोगों को खाना ही नहीं मिल पा रहा था, लोगों की जान जा रही थी। ना उस समय इंडिया ने यूएस से हेल्प मांगी, यूएस ने हेल्प को करी, बट यहाँ पे अपनी अनिच्छा से, ठीक है, ऐसे यहाँ पर जो है देखने को मिल गया ऊपरी मन से। ना उसके बाद यहाँ पर ये देख पाओगे कि जो ये मोमेंट था हिस्ट्री में, कोई ये हैप्पी मेमोरी नहीं है, बट बहुत सारे लीडर्स थे जिन्होंने यहाँ पर कंट्री को इस सिचुएशन से निकाला है। जैसे यहाँ पे बताया गया प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी और उनके कैबिनेट कलीग्स जिन्होंने बहुत अच्छी तरीके से ब्यूरोक्रेसी ब्यूरोक्रेटिक इसको लेकर चले ये लोग आगे, और साथ ही साथ जो है फूड का प्रोडक्शन कर पाए और आने वाले कुछ सालों में इन्होंने पूरी तरह से इसको आप कह सकते हो कि जो सिचुएशन चल रही थी वहाँ से निकाला। नाउ इसको हम लोग बोलते हैं ग्रीन रिवॉल्यूशन, और इंडिया की हिस्ट्री में यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ऐसा हुआ है, और साथ ही साथ पॉलिटिकल लीडरशिप की वजह से हुआ है। तो मतलब कि एक अच्छा लीडर चाहिए, और लीडर्स के होने के बाद, एक लीडरशिप होने के बाद हम लोगों को उन सब चीज़ को रिजॉल्व करना पड़ेगा। और तो उसी के बारे में बताया गया है कि देखो चीज़ें इम्पॉसिबल नहीं है, सब कुछ पॉसिबल है, हो सकता है। इंडिया ने ऐसा ही कुछ किया था नाइनटीन सिक्सटीज़ में, और उस समय सबसे बड़ी बात इंडस्ट्रीज़ वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेंगी, इंडस्ट्रीज़ मसल बहुत कम हुआ करती थी। नाउ अब क्या है कि जो हॉस्पिटल्स वगैरह हैं, यहाँ पर hospital beds, ventilators, oxygen supply, इसके ऊपर यहाँ पर काम किया जा सकता है, इसको रैंप अप किया जा सकता है। आज के टाइम पर पे तो चीज़ें भी अवेलेबल हैं, आपको क्या करना पड़ेगा, अमाउंट लगानी पड़ेगी और उसके ऊपर प्रोडक्शन करना पड़ेगा या फिर उसको इम्पोर्ट करना पड़ेगा। देन उसके बाद हम लोग आगे चीज़ों को अप्लाई कर पाएंगे। जो सरप्लस ऑफ ऑक्सीजन है उसके ऊपर काम करना पड़ेगा ताकि ऑक्सीजन की कमी ना हो पाए। साथ ही साथ यहाँ पर ये बोला गया कुछ मेडिकल इनपुट्स हैं उनके ऊपर काम करना पड़ेगा, स्पेशली वैक्सीन्स के ऊपर आपको इंपोर्ट भी कर सकते हो, ज़रूरत पड़े तो इंपोर्ट कर लो, बट यहाँ पर अगर हम लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं तो उसको हमें जल्द से जल्द ज़्यादा रैंप अप करके हमारी कंट्री को प्रोवाइड करवाना पड़ेगा। तो ऐसे कुछ स्टेप उठाकर जो है यहाँ पर कोविड से लड़ा जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर बताया जो इंटर स्टेट वेरिएशन है इन द डेथ रेट, तो इसमें सबसे ज़्यादा बताया डेथ होती है क्योंकि हेल्थ से रिलेटेड, और साथ ही साथ हेल्थ में जो स्पेंडिंग है, हेल्थ में जो खर्चा करती है वो काफ़ी कम है हमारा, तो उसको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना पड़ेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर ये भी बताया वही चीज़ें कि स्टेट्स क्या करना पड़ेगा उनको would have to raise the level of spending, यहाँ पर जो खर्चा है उसको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। I hope आप लोगों को सभी आर्टिकल्स क्लियर हो गए होंगे। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.